दोस्तो अभी तक अगर आपने मामल बॉंसाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबा कर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यह गंटी का बटन दबाएं ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूं आपको मैसेज मिल जाए नमस्कार दोस्तो मैं वीजे सेनियाथ का ममल बॉंसाई में फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तो यह आपको दिखी होगी यह अमलतास की फली है यह तोड़ दी है यह काफी लंबी थी मैंने आदे इसको तोड़ दी है और इसके जो बीज है वा जम इसके अंदर उगाएंगे इसके बीज होगाना काफी मुश्किल है क्योंकि इसके जो बीज है वह बहुत ही सक्त होते हैं तो जल्दी से जर्मिनेट नहीं होते हैं उसके लिए एक तरीक का यह भी है कि आप इसको पाने में बीज को दो दिन तक बीज हो दें जब यह थोड़े से फूल जाएं तब लेकिन आज हम एक दूसरा जो तरीक है वह यूज करेंगे तो चलिए पहले जो इसके बीज हैं वह हम निकाल लेते हैं तो इसके बीज निकालने के लिए इसको तोड़ना हो और यह काफी हाड है तो मैं किसी चीज से इसको पहले तोड़के इसके बीज निकाल लेता हूँ देखिक इसके इस böyle लाइनिंग में लेगे होते हैं और यह इसके बीज हैं यह देिए जब आप इसको इस तरह से खोलेंगे इक अजीप सी स्मेल आएगी इसके अंदर जब यह फली कथ्टी होती है तो हरी होती है और इस पेडर की जो सबसे बढ़ी खुबी प्ति जो है वो यह एक इस पर जब फूल आते हैं तो इस पर पतियां बहुत कम होती है सारे फूल होते हैं और उन फूलों की जो खुब शुर्ती है वो काफी अच्छी होती है दूर से यह जो आपका पेड़ है वो अलग दीखेगा इसलिए मैं इसको उगाऊंगा मैं इसका भूं साइगा तो आज हम इसका जो बीज है वो उगाते हैं तो इसके लिए म की मिटटी मैं दो है उसके अंदर मैंने आप में आपकी की मिटटी है झालदेंगे इस तरह से और इसके इसको निच्छे दबा देंगे हलका सा इस तरह से अब हम जो बीज है उसको त्यार करते हैं तो आप इसको जो सीड है यह अगर हम ऐसे लगाएंगे तो बहुत टाइम लेगा अंकूरित होने में तो इसके लिए हम क्या गरें, इसकी जो ये नोक है, इसको हम गिस लेंगे, अगर आपके पास जो रेग मारक है, जिसको इंगलिस में सैंड पेपर बोलते हैं, अगर आपके पास वो है तो उस पे गिस लें, या फिर आप इसको फर्स पे भी गिस सकते हैं, इस तरह से आप इस जो बीज है वो हमने इसके अंदर लगा दिये हैं आप इसके ऊपर थोड़ा सा जो मिट्टी है वो डाल देंगे इस तरह से और हलका से इसको दबा देंगे आप इसमें पानी डाल देंगे दोस्तों इसकी अपडेट के साथ मैं आपको दोबारा मिलूगा देखिए जो हमने अमलतास लगाया था यहां पर यानिके जो गोर्ड़न शावर है उसका सीड लगाया था वो ग्रो गया अच्छे से इसका जो सीड होता है हमने उसको पहले थोड़ा सा स्क्रैच कर लिया था इसलिए जल्दी ग्रो गया अधरवाइज यह काफी टाइम लगा देता है और अब इसकी जो ग्रो था वो अच्छे स्टार्ट होगे देखिए इन लिफ्स के बाद इन इसने इस साइड और ब्रांच सी जो ग्रो कर दी है अमलतास यह के पीले पूल वाला पेड़ है जिस प पूरा पीला दिखेगा गोल्डन शावर इसलिए इसका नाम पड़ा है विकोज सोने की जैसे बारिश हो रही हो इस तरह का उसमें पूलो का जो लुक हो आता है यह हमारे भारत में मुस्टली सभी जगे पर मिल जाकता है इसकी फली के अंदर छोटे-छोटे से पार्ट बन अमलतास भी एक ऐसा पेड़ है जिसकी सभी तीजिये उसदी में यूज होती है जैसे इसकी फूल है वो कप और पित के लिए फायदेमंद है तो इस तरह से इसकी सभी पार्ट उसदी में यूज होते है दोस्तों इससे एक बहुत ही अच्छा बॉंसा भी बन सकता है तो इस इसका जो इंगलिस नेम है गोल्डन शावर उस नेम का असली मिनिंग इस सीजन में निकलता है विकोज इस सीजन में को आप देखेंगे तो ऐसा लगए जैसे सत्मुच जो सोने की बारिस हो रही हो देखिए तेज गर्मी का राण जो इसके नीचे के जो यह जो लेप्स हैं इसके बीज होते हैं यानकि बीज के अंदर जो गिरी होती है यह वो गिरी है टेज गर्मी से जनने लगी थी लेकिन मैंने इसको फिर सेड़ी अरे में रख दिया अब यह ठीक है अभी हम इसको रीपोर्ट नहीं करेंगे अभी मैं इसको ग्रो करूँगा जब बारिस का में जमीन में लगा दें एक गड़ा खोदकर गड़े में थोड़ी सी जो खाद है वो डाल दें और फिर उसके बाद प्रांट को लगा दें दोस्तों इस पेड़ को ज्यादा की जूरत नहीं होती इसके अंदर सिर्फ वार्टिंग आप दियान रखिए इसके सोईल में आप सोईल में नम्ही बनाया रखें अगर जमीन में ग्रो करते हैं तो यो आटोमैटिक जमीन को से लेता रहेगा लेकिन स्टार्टिंग के कुछ Yakар तक इसको पानी की जूरत होगी बाद में जमीन से अपनी नमी ले लेता है इसकी सुंदरता जो है वो गर्मियों में दिखने को मिलती है अगर अगर बश्रहन सीजन करें था तो आपके पूर्ट में Corps माझाँ तो अगर प्लांट आप टाज ने तो यूज करें Pack J 02 बश्रहन सीजन करते हैं तो भी ताज प्लाण को जला सकते हैं तो इस चीज़ कर सकते हैं आगर प्लांट को ज्त Bam tills नमस्कार श्युक्विया!